तुम पिछले गेट के क्राउड को कंट्रोल करो, जाओ जाओ, जल्दी से लाश का पंचनामा करो।
पीछे हटो, पीछे हटो, यहां से पीछे
पीछे हटो, पीछे, पीछे हटो,
हटाओ सबको पीछे, यहां से सबको पीछे हटाओ, कोई तमाशा नहीं हो रहा यहां पर।
हमें कपाली की लाश भी चाहिए।
हाँ, तुम तो उसकी असली वारिस हो, तुम्हें तो लाश मिली जाएगी। <laughs> हाथ पीछे।
आप लोग कानून अपने हाथ में मत लीजिए।
अरे कानून को तो तुम लोग अपने हाथ में लेते हो।
हाँ, हम कानून अपने हाथ में लेते हैं, लेकिन उसी इज्जत के साथ जिस तरह कोई गीता या कुरान अपने हाथ में लेता हो। मगर आप लोगों ने एक गुंडे के लिए पत्थर और डंडे अपने हाथों में उठा लिए। भूल गए कि कपाली ने कई निर्दोषों की जान ली, भूल गए कि कईयों की इज्जत लूटी उसने।
कुछ भी था वो हमारी जात वाला था।
जात दुनिया में सिर्फ दो तरह की होती है, एक वो जो आंसू पीता है, एक वो जो खून पीता है, एक वो जो इंसानियत को आबाद करता है, एक वो जो इंसानियत को बर्बाद करता है। कपाली जैसे समाज का कोढ़ अगर आपकी जात का हुआ तो क्या आप उसे गले लगा लेंगे? एक वक्त हुआ करता था जब हमारा समाज उसे अपना हीरो बनाता था, जो इंसान त्याग और बलिदान की मूरत हुआ करता था। मगर आज लोगों ने गुंडों को अपना हीरो बनाना शुरू कर दिया है। अरे ये गुंडे तो गुंडे होते हैं, गंदगी लाख माथे पर रगड़ो वो चंदन नहीं बनती, हर लुटेरा वाल्मीकि नहीं बनता। बंद करो।
बंद करो गुंडों की पूजा का ये रिवाज। और अगर ये रिवाज बंद नहीं हुआ तो वो दिन दूर नहीं जब इस देश की कोख से सिर्फ गुंडों की नस्लें पैदा होंगी और उसका सबसे भारी नुकसान तुम जैसे लोगों को होगा, तुम जैसे लोगों को।
भाषण बंद करो, हमें कबाली का कातिल चाहिए, कातिल।
अबे हट, अबे हट, हट! मुझे कौन सा भाषण देकर तुझ जैसे नामर्द का वोट लेना है? Get out from here.
Gate तोड़ दो और चलो आगे।
हर वो कदम जो कानून तोड़ने के लिए आगे बढ़ेगा मैं उसे अपाहिज कर दूंगा।
तुम्हारा जन्मदिन कब है?
मेरा जन्मदिन उसी दिन होगा जब तुम्हारा जन्मदिन होगा।
कपाली को सबसे पहले होश में आते मैंने देखा था और सबसे पहले मैंने ही आपको फोन किया था।
इम्पॉसिबल। अगर आपने मुझे सबसे पहले फोन किया होता तो कातिल के पहुंचने से पहले इंस्पेक्टर सिद्धांत यहां होता।
आप मेरी बात के यकीन कीजिए कि मैंने आपके थाने फोन किया था और किसी आदमी ने फोन उठाया था। मैंने कपाली के बारे में सारी बातें उसे बता दी थी ताकि आपको खबर दे सके।
कौन था वो?
मैंने उससे बार बार पूछा कौन हो तुम, कौन हो तुम, उसे जवाब तो नहीं दिया लेकिन फोन काट दिया।
उस दिन तुम्ही ने कहा था कि भाषण देना हो तो बंद कमरे में दूं। आखिर तुम भी एक पुलिस ऑफिसर हो, इसीलिए दरवाजा बंद कर दिया। बताओ, कल जब डॉक्टर का फोन आया तुमने मुझे खबर क्यों नहीं की?
मैंने फोन नहीं उठाया।
झूठ बोलते हो तुम। तुमने कपाली का मर्डर कैसे करवाया?
मैंने कुछ नहीं कहा, झूठ है ये सब।
झूठ वो है जो तुम बोल रहे हो। सबसे पहले तुम्ही को खबर मिली थी कि कपाली होश में आने वाला है और तुमने यह खबर गुंडों को पहुंचा दी, इसलिए पुलिस पहुंचने से पहले गुंडे वहां पहुंच गए और उन्होंने कपाली को मार डाला।
पता नहीं अंदर क्या हो रहा, कुछ खास बात हो रही होगी यार।
अरे तेरे को क्या, तू चुप कर खाली।
जिन लोगों के साथ मिलकर तुम कानून का बलात्कार करते रहे, अगर कल सुबह 10 बजे तक उन लोगों का नाम नहीं बताया तो मैं तुम्हारे जिस्म को वर्दी की जगह जख्मों का लिबास पहना दूंगा और फिर तुम दर्द से इतना तड़पोगे कि उसके बाद मौत को भी चखोगे तो यही कहोगे कि मजा नहीं आया।
सर अर्जेंट कैसे सर?
आओ, और हो सके तो मुस्कुराहट का कफन अपने होठों पर डाल दो ताकि अपने छोटों के सामने बेइज्जत होने से बच जाओ। मजा आ गया ना?
हाँ, हाँ, बहुत मजा आ गया।
अरे कोई साहब को कोल्ड ड्रिंक पिलाओ। कल 10 बजे।
Cold drink sir.
पिताजी, जब आप पुलिस डिपार्टमेंट में डीएसपी थे, उस वक्त सिद्धांत के पिता शास्त्री जी मंत्री थे। उन्होंने आप पे आरोप लगाया था कि आप एक ईमानदार ऑफिसर नहीं, आप करप्ट हैं, आप रिश्वत लेते हैं। वो आपको नौकरी से निकाल देना चाहते थे, लेकिन उससे पहले ही बदनामी के डर से आपने। मैं आपकी मौत के साथ साथ अपनी बेइज्जती का भी बदला लूंगा। मैं नफरत के मोहरों से दुश्मनी का शतरंज उसी की बिसात पे खेलूंगा और ऐसी मात दूंगा, ऐसी मात दूंगा कि मौत भी रो पड़ेगी पिताजी।
नमस्ते स्वामी जी, आप तो सब जानते हैं, अब बताइए मैं क्या करूं?
जब पूजा से बात नहीं बनती तो यज्ञ किया जाता है। और याद रखो, यज्ञ की अग्नि में बहुत कुछ भस्म कर देना पड़ता है।
हाँ, मैं इसके लिए तैयार हूं, लेकिन आगे भी तो बताइए कि मैं क्या करूं।
आदमी के पास जिस प्रकार का अस्त्र शस्त्र हो उसी प्रकार का युद्ध लड़ना चाहिए, तभी उसको सफलता मिलती है।
Good morning mister Siddhant.
जिनकी आत्मा पर बोझ होता है कभी कभी उनकी जबान साथ नहीं देती। शायद इसीलिए तुम अपना बयान लिख कर लाए हो।
यह मेरा बयान नहीं, रेजिग्नेशन लेटर है, त्याग पत्र। अब मैं इस वर्दी के पिंजरे से आजाद हो चुका हूं। ना तुम मेरे सीनियर और ना मैं तुम्हारा जूनियर। अब मुझसे सवाल करने के लिए तुम्हें अदालत के दरवाजे खटखटाने होंगे।
जब तक मैं तुमसे तुम्हारे सारे गुनाह ना कबूल करवा लूं, मैं तुम्हारा रेजिग्नेशन लेटर एक्सेप्ट नहीं करूंगा।
फॉर your kind information, मेरा रेजिग्नेशन लेटर कमिश्नर साहब एक्सेप्ट कर चुके हैं। ये तो उसकी ज़ेरॉक्स कॉपी है, और वैसे भी लोग तुम्हें कानून की ज़ेरॉक्स कॉपी ही समझते हैं, इसलिए तुम ज़ेरॉक्स कॉपी के ही लायक हो। कमिश्नर साहब को पता है कि इस वक्त मैं तुमसे मिलने आया हूं। हद से बाहर मत निकलो, वरना कानून के शिकंजे में फंस जाओगे। तुम मेरी जिंदगी में फुल स्टॉप तो क्या कॉमा भी नहीं लगा सके, लेकिन मैं तुम्हारी जिंदगी में फुल स्टॉप जरूर लगाऊंगा।